तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम केवल 10-15 मिनट के अंदर कैसे इस हवन के देवयज्ञ के कार्य को संपन्न कर सकते हैं। अपने घर में हम स्वयं कर रहे हैं और आप भी बहुत संक्षेप में इस हवन को अपने घर में संपन्न स्वयं कर सकते हैं। patanjali yogpeeth ने एक बहुत अच्छा हवन kit ये उपलब्ध कराया है और इस हवन kit में सारी वो सामग्री है जिसकी हमको आवश्यकता है इस देवयज्ञ में, हवन में। आज हम Unboxing भी करते हैं इस हवन kit की कि क्या क्या चीज़ें इसमें हैं और कैसे हम इस यज्ञ को संपन्न करेंगे। देखिए, इसको हम खोलते हैं। एक इसमें यह हवन कुंड है, हवन कुंड के लिए स्टैंड है, हम इसको आराम से रख सकते हैं। बहुत सुविधाजनक है, छोटा है। अगर हमने छोटा हवन करना है परिवार में 2-3 लोगों के द्वारा तो इस कुंड में आसानी से हम कर सकते हैं। तो यह तांबे का हवन कुंड है। इसके साथ जलपात्र के लिए एक लोटा है, दो लोगों के आचमन के लिए यह पात्र हैं। जल डाल लेते हैं ताकि इनसे हम आचमन करें। हम दो लोग अभी इस यज्ञ को संपन्न करेंगे। दो ये छोटी सी तांबे की छोटी सी प्लेट है के लिए, दो ये आचमन पात्र हैं और एक ये दिया है और दो इसमें पात्र हैं, ये भी पीतल के, इसमें हम हवन सामग्री रखेंगे। एक यह घी की आहुति देने के लिए यह सुरवा इसमें है, पीतल का बना हुआ, इसको भी हम रख लेते हैं। पूरे मंत्रों सहित ये पत्रक भी इसमें दिया गया है। थोड़ा बहुत भी पढ़ना जानते हैं संस्कृत तो हम आसानी से इसको पढ़ करके स्वयं अपने घर में हवन कर सकते हैं। यह patanjali ने बड़ी शुद्ध हवन सामग्री बनाई है। घी मिला करके इसको हम तैयार कर लेंगे। इसमें कपूर है, माचिस की आवश्यकता पड़ेगी, ये माचिस है। दिया जलाने के लिए इसमें घी डाल लेते हैं। संविधा के लिए भी ये patanjali ने गोमय संविधा, जो गाय के गोबर से ये संविधा का निर्माण किया है, बहुत अच्छी संविधा है और बहुत सस्ती भी है। 30 रुपये का पूरा पैकेट है। ऐसी 14 संविधाएं इसके अंदर हैं और इतना पर्याप्त होगा। अब हम शुरू करते हैं हवन की प्रक्रिया को।